Hi friends, welcome to my channel. कैसे हो आप सब? आज मैं आपके लिए एक और गणपति मूर्ति के वर्कशॉप का वीडियो लेके आई हूँ। जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ पर बहुत बड़ी बड़ी साइज की गणपति जी की मूर्तियाँ हैं और ये मूर्ति में आप देख सकते हो प्राइमर हो चुका है और, और अभी काम बाकी है। जैसे कि पंद्रह दिन ही बचे हैं गणपति जी को आने में, तो यहाँ पर काम फास्ट फास्ट चल रहा है। और ये जो मूर्तियाँ आपको जो दिखाई दे रही है ये करीबन फिफ्टीन फीट्स की हैं और और भी जो बड़ी मूर्तियां हैं वो भी मैं आपको आगे दिखाऊंगी। ये मूर्ति आप देख सकते हो गणपति बप्पा की, ये करीबन ट्वेंटी फीट्स के ऊपर की होगी। ये बहुत ही सुंदर मूर्ति है, साथ में शेर है भगवान जी के। और इस मूर्ति का काम अभी चल रहा है, जैसे कि आप देख ही रहे हो ये पैर वगैरह सब अभी बनाए हैं इन्होंने। और आपको यहाँ पर जो भी डिजाइन देखने को मिलेगी सब यूनिक डिजाइन देखने को मिलेंगी गणपति बप्पा की मूर्ति की। और ये पीछे से कुछ इस तरह की दिखाई देती है मूर्ति। और ये आप देख सकते हो ये दूसरी गणपति बप्पा की मूर्ति है, ये भी करीबन फिफ्टीन फीट की है। यहाँ पर आपको ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव फीट की गणपति बप्पा की मूर्ति अभी आपको देखने को मिलेंगी। और ये देख सकते हो सामने काम चल रहा है और ये भी काफी बड़ी बड़ी साइज की गणपति बप्पा की मूर्ति है। और ये वाली आप देख सकते हो वाइड एंगल में मैं आपको दिखा रही हूँ, तब आपको ये मूर्ति दिखाई दे रही है। और काफी बड़ी साइज की, ये करीबन ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव के फीट के आसपास की है गणपति बप्पा की मूर्ति। और ये पीछे से देख सकते हो आप कुछ इस तरह से ये लोग बनाते हैं, ये सिंहासन बनाया हुआ है। ये यहाँ पर प्राइमर किया जा रहा है मूर्ति के। और यहाँ पे ये आप देख सकते हो ये एकदम अलग टाइप की डिजाइन की गणपति बप्पा की मूर्ति है। ये फेस थोड़ा छोटा है और सूंड काफी बड़ी बनाई गई है मूर्ति की। और यहाँ पर दूसरी मूर्ति पर काम चल रहा है। ये आप देख सकते हो ये सिंहासन पर बैठे हुए गणपति बप्पा है। और ये वाइड एंगल में मैं आपको दिखा रही हूँ, अभी जूम करके दिखाऊंगी। ये काफी बड़ी साइज की गणपति बप्पा की मूर्ति और बहुत ही सुंदर दिखाई देती है। लंबी तो है ही ये मूर्ति, पर साथ में चौड़ी भी है ये मूर्ति। बहुत ही सुंदर मूर्ति है ये। अभी और भी जैसे काम इसमें और होना बाकी है, फिर बाद में प्राइमर करेंगे इस मूर्ति को, फिर बाद में होगा कलर। और ये आप देख सकते हो हाथ में आपको दिखाती हूँ, देखो कितनी बड़ी साइज का हाथ है, बहुत ही सुंदर ये मूर्ति है। ये आप देख सकते हो यहाँ पर पार्ट्स बना के रखे हैं, जैसे यहाँ पर पिलो बना दिया, ये बैकग्राउंड है सिंहासन का वो बना दिया, ये सब अभी अटैच होगा। और यहाँ पर ये शिवलिंग बन रहा है, ये किसी मूर्ति के साथ का शिवलिंग है, तो कंप्लीट होने के बाद में उसको मूर्ति के साथ में लगाया जाएगा।
ये मूर्ति करीबन पंद्रह फीट की है और पीछे आपको दिखाई दे रही है वो बड़ी साइज की मूर्तियां हैं, वो भी मैं आपको अंदर जाके दिखाऊंगी। और ये आप देख सकते हो ये कड़ा अभी फ्रेश बनाया है, तो ये ज्वेलरी वगैरह सब ये पार्ट्स में बनाते हैं, फिर बाद में उसको जॉइंट किया जाता है। जैसे कि मैंने आपको पहले वाले वीडियोस में भी दिखाया है, तो वो उसी तरह से ये मोस्टली सब सेम ही बनाते हैं। ऐसे ही और भी वर्कशॉप के वीडियोस चैनल पर अवेलेबल है, अगर आप चाहो तो वो जाके देख सकते हो। और ये आप देख सकते हो कितनी सारी मूर्तियां हैं, ये ट्वेल्व फिफ्टीन फीट के आसपास की सब मूर्तियां हैं। और ये देख सकते हो आप नेकलेस बनाया है गणपति बप्पा का, तो ये थोड़ा सा ड्राई होने के बाद में फिर ये लोग लगाते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हो अलग अलग डिजाइन्स की आपको गणपति बप्पा की मूर्ति देखने को मिलेगी। चलिए चलते हैं बड़ी साइज वाली देखने के लिए। और ये आप देख सकते हो ये भी काफ़ी बड़ी साइज की मूर्ति है और ये मैं आपको जूम करके दिखा देती हूँ, काफ़ी सुंदर मूर्ति है गणपति बप्पा की। और ये वाली देख सकते हो यहाँ पर नीचे खड़े हैं और कितनी बड़ी साइज की गणपति बप्पा की मूर्ति है। और ये और भी वो पीछे की साइड में है। और यहाँ पर एक शेर बनने वाला है, गणपति बप्पा की मूर्ति पीछे है और आगे ये बनेगा। और काफ़ी बड़ी बड़ी साइज की मूर्तियाँ यहाँ पर आपको देखने को मिल रही है।
पिल्लो है और ये आप देख सकते हो ये पीछे मुकुट के पीछे का है और ये यहाँ पर सूंड है, हाथ है, ये सब बने हुए हैं। तो अभी अटैच करेंगे बाकी की मूर्तियों के। सिंहासन के पीछे का बैकग्राउंड है और ये मूर्ति आप देख सकते हो बहुत ही विशाल मूर्तियां हैं।
और ये वाला सिंहासन के पीछे का बैकग्राउंड आप देख सकते हो कितना सुंदर बनाया गया है, काफी सुंदर कारीगरी की गई है इसमें। यहाँ पर आपको चार पाँच फुट की मूर्तियां भी देखने को मिल जाएंगी। ये थोड़ी ही है, ज्यादातर बड़ी साइज की मूर्तियां यहाँ पर बन रही हैं गणपति बप्पा की। और ये आप देख सकते हो वर्कशॉप, ये पूरा वर्कशॉप है यहाँ का, यहाँ पर ही पूरी मूर्तियां बन रही है। काफी सुंदर सुंदर गणपति बप्पा की मूर्ति है यहाँ पर और कलर होने के बाद में तो बहुत ही सुंदर दिखाई देने वाली है।
ये जो सबसे बड़ी वाली साइज़ की मूर्ति है ये उधना की है, काफ़ी सुंदर और बहुत बड़ी है।
ये वर्कशॉप समिति स्कूल के पास में है, ओमकालेश्वर महादेव मंदिर के एग्जैक्ट बाजू के ग्राउंड के अंदर ये वर्कशॉप है। तो आपको गणपति बप्पा की मूर्ति देख के कैसा लगा है जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर से कर लेना चैनल को। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।